नमस्कार, शालिनी पेज पे आपका स्वागत है। जब हमारे यहाँ गणपति जी आते हैं तो हम डेली यही सोचते हैं कि उनके भोज में आज हम क्या बनाएं, पर हम ये भूल जाते हैं कि उनका प्रिय भोज तो हमने बनाया ही नहीं। इसलिए आज हम उनके 10 प्रिय भोजन के बारे में आपको बताएंगे। यदि ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल का बेल आइकन हिट करना ना भूलिएगा ताकि आप मेरी फ्यूचर का नोटिफिकेशन देख पाएँ। Thank you so much. Ganesh उत्सव के 10 दिन गणपति जी को लगाएं ये अलग अलग उनके प्रिय भोजन। नंबर एक, मोदक। मोदक गणपति जी का सबसे प्रिय भोज है। चावल के आटे और नारियल और गुड़ से बना ये पारंपरिक मोदक आप भगवान को भोज में पहले दिन लगाएं। हालांकि मोदक कई तरह से बनते हैं, लेकिन नारियल और गुड़ का मोदक ही सबसे प्रिय भोज है। नंबर दो, मोतीचूर के लड्डू। भगवान को दूसरा सबसे प्रिय भोज मोतीचूर का लड्डू है। बेसन से बना ये लड्डू उनके साथ उनके वाहन मूषक राज को सबसे बेहद प्रिय है। शुद्ध घी से बने बेसन के ये लड्डू आप प्रभु को दूसरे दिन भोज में अर्पित करें। नंबर तीन, nariyal chawal. गणपति जी को नारियल वाले चावल बहुत पसंद हैं। आप तीसरे दिन उनकी पूजा में ये भोज अर्पित करें। नारियल के दूध में चावल को पकाकर इसे भोग बनाया जाता है। आप चाहें तो इसमें गुड़ या चीनी भी मिला सकते हैं। नंबर चार, पूरन पोली। चने की दाल और गुड़ के साथ बनी पूरन पोली गणपति जी के प्रसाद है। कई जगह इसे खोए के साथ भी बनाया जाता है। चौथे दिन आप भगवान के समक्ष इस भोग को अर्पित करें। निश्चित रूप से प्रभु आप पर प्रसन्न होंगे। नंबर पाँच, श्रीखंड। गणपति जी की पूजा में श्रीखंड सबसे प्रिय भोज माना जाता है। केसर को दही और चीनी के साथ कई तरह के मेवे के साथ मिलाकर बनाया जाता है। आप चाहें तो श्रीखंड के अलावा पंचामृत या पंजीरी का भी पांचवें दिन भोज लगा सकते हैं। नंबर छः, केले का शीरा। पके हुए केले को मैश कर उसे सूजी और चीनी में मिलाकर शीरा बनाया जाता है। आप चाहें तो इसकी जगह शुद्ध घी में बना हलवा भी भगवान को भोग में लगा सकते हैं। छठवें दिन यह भोग भगवान को अर्पित करें। नंबर सात, रवा पोंगल। रवा यानी सूजी और मूंग की दाल को पीसकर घी और ढेर सारे मेवे के साथ मिलाकर बनाया जाता है। एक तरह से ये मूंग की दाल का हलवा ही होता है। इसे आप सातवें दिन गणपति जी की भोग की थाली में रख सकते हैं। नंबर आठ, पायसम। यह भी एक पारंपरिक भोज है और विशेषकर दक्षिण भारत में इसे बनाया जाता है। यह खीर का ही एक रूप है। चावल या सेवई को दूध और चीनी या गुड़ के साथ बनाया जाता है। इलायची पाउडर, घी और अन्य ड्राई फ्रूट्स इसमें डाले जाते हैं। आठवें दिन यह भोज प्रभु को बेहद पसंद आएगा।
नंबर नौ, शुद्ध घी और गुड़ का भोग लगाएं। गणपति जी को शुद्ध घी में पका हुआ गुड़ का भोग बहुत भाता है, इसलिए आप नौवें दिन गणपति जी को यह भोग लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसे गुड़ में छुआरे और नारियल भी मिला सकते हैं। नंबर दस, छप्पन भोग। दसवें दिन गणपति जी सारे ही पसंदीदा भोग के साथ कई और भोग बनाएं। इन भोग की संख्या छप्पन प्रकार की होनी चाहिए। आप चाहें इनमें से कोई भी भोग बना सकते हैं। शुद्ध और सात्विक भोजन के साथ गणपति जी का इस दिन खास भोग लगाया जाता है। गणपति जी को प्रेम पूर्वक अपने हाथों से बनाकर भोग चढ़ाएं। ऐसा करने भर से भगवान आपके पूरे परिवार पर अपनी विशेष कृपा बनाए रखेंगे। यदि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल का बेल आइकन हिट करना ना भूलेगा ताकि आप मेरी फ्यूचर का नोटिफिकेशन देख पाएँ। Thank you so much. Ganpati Bappa Morya, Mangal Murti Morya.